अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है danish yousuf और मैं रहता हूँ Oman के शहर Muscat में।
बीइंग अ प्रोफेशनल मैं हूँ चार्टर्ड अकाउंटेंट।
तो आगे आ रही थी ईद उल फितर की छुट्टियाँ, तो मैंने सोचा क्यों ना एक रोड ट्रिप प्लान करा जाए। तो इस वजह से मैंने सोचा कि चलते हैं सऊदी अरेबिया। अच्छा, जी सी सी रेजिडेंट्स वालों के लिए सऊदी अरेबिया ने एक पोर्टल बनाया जहाँ से आप ऑनलाइन वीज़ा अप्लाई कर सकते हैं। ऑन the spot आपको वीज़ा मिल जाता है। तो इस कौन सी वेबसाइट है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड होते हैं, कब वीज़ा आ जाता है, कितनी कॉस्ट है, ये सब मैं आपको एक छोटी सी इन्फॉर्मेटिव वीडियो बना के उसमें बता दूंगा सब। तो यहाँ से तेईस सौ किलोमीटर दूर है मक्का। पर्सनली मुझे कार चलाने का शौक़ है क्योंकि मैं पाकिस्तान में भी कराची से इस्लामाबाद, नॉर्दर्न एरिया, ये सब बाय रोड ट्रैवल करा मैंने अपनी वाइफ के साथ। लेकिन यहाँ पर एक सिचुएशन ये है कि मेरे साथ एक दो साल का है बच्चा, पहले वो नहीं था। तो यहाँ से तेईस सौ किलोमीटर सफ़र करना एक बच्चे के साथ by road, single driver, it's not a cup of tea. मेरे साथ एक मेरा दोस्त था जो कि जा रहा था, वो थोड़ा इजी हो जाता है, एक और ड्राइवर मिल जाता तो हम रोटेट करते रहते। लेकिन अनफॉर्चुनेटली उसको वीज़ा नहीं मिला तो वो नहीं चल सका मेरे साथ। लेकिन वो बोलते हैं ना कि अल्लाह ताला आपको बुलाता है उम्रा या हज के लिए, आप खुद नहीं जाते हैं। तो अल्लाह ताला का बुलावा आ चुका था, मैंने भी इरादा कर लिया था। तो मैंने अपनी वाइफ को बोला बस अल्लाह का नाम लेते हैं और चलते हैं, इंशाअल्लाह अल्लाह आसानी करेगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने बहुत आसानी करी कि मुझे कोई सिचुएशन जो है फेस नहीं करनी पड़ी रास्ते में। ईज़िली गया, ईज़िली आया, बस थोड़ी सी थकन थी, वो तो होती है जब आप इतनी लंबी ड्राइव करते हैं। तो ये मेरा व्लॉग, पहला व्लॉग है लाइफ का, तो अगर इसमें कोई करेक्शन हो, कोई रेक्टिफिकेशन हो तो भाई को बताइएगा, इंशाअल्लाह उस पर ज़रूर नज़रसानी करूँगा मैं। तो अब चलते हैं मेरे व्लॉग की तरफ कि मैं किस रूट से गया, मैंने कौन कौन से प्रिकॉशंस लिए और कैसे मैंने ट्रैवल करा और किन किन जगहों पे मैं ज़ियारत पर गया। तो ये सब मैं आपको बताऊंगा अपने व्लॉग में। तो चलते हैं अब व्लॉग की तरफ।
तैयारी हो चुकी है, सब बैग तैयार है, एक बड़ा बैग तैयार कर लिया हमने, बाकी ये एक छोटा इसका सामान है और बाकी छोटा मोटा सामान।
भाई कुछ हो ना हो रास्ते में ये सब कुछ होना ज़रूरी है। ये ये ट्रैवल का बहुत अहम तरीन हिस्सा है, ये सब होना ज़रूरी है, ठीक है।
तो बेगम और बच्चे के अलावा ये थी हमारी तीसरी अहम तरीन हम सफ़र, जिसके बग़ैर ये सफ़र था नामुमकिन। अच्छा, तो यहाँ पे हमने एक छोटा सा स्टॉप करा है। ये मस्जिद हमें दिखी है रूबी की, और ये रूबी की बहुत ही पुरानी मस्जिद है। और यहाँ पर हम ईशा की नमाज़ पढ़ने के लिए रुके हैं। ईशा की नमाज़ पढ़ के फिर यहाँ से चलेंगे। अच्छा, तो रूबी में हमने ईशा की नमाज़ पढ़ी, उसके बाद हम निकले निज़वा की तरफ। निज़वा क्रॉस करा हमने, अब हम जा रहे हैं Ibri की तरफ। Ibri पहुंचने के बाद हमें Ibri में थर्ड राउंड अबाउट से लेना है लेफ़्ट, जिसके बाद शुरू हो जाएगा empty quarter road, जो कि सात सौ पच्चीस किलोमीटर लंबा पैच है, जिसका एक सौ पचास टू एक सौ साठ किलोमीटर Oman में है। फिर ओमान सऊदी बॉर्डर आ जाएगा, तो उसके बाद जो बाकी का पैच है वो सऊदीया के अंदर है। तो बॉर्डर पे हमने चेक इन करना होगा, जो वीज़ा वगैरह वो शो करेंगे हमें, वो एंट्री स्टैम्प देंगे सऊदीया की इंशाअल्लाह। तो फिर उसके बाद हम बाकी का पैच जो है सऊदीया के अंदर एंटर कर कंटिन्यू करेंगे। और अच्छा, ये जो empty quarter road है ये जाकर मिलता है बाथा इंटरसेक्शन से, जो कि दुबई से कनेक्ट होता है। बाकी इस रोड पे ये कहीं कहीं पे लाइट्स नहीं हैं, बाकी पूरा प्रॉपर रोड हाईवे बना है। एक सौ बीस किलोमीटर की स्पीड लिमिट है, तो you can drive one thirty five kilometre per hour की स्पीड।
तो ये अब हम पहुंच चुके हैं इबरी। इबरी का थर्ड राउंड अबाउट। यहाँ से अब हम लेंगे लेफ़्ट और इसके बाद शुरू हो जाएगा Oman Saudi link road, empty quarter road इंशाअल्लाह ताला।
तो अभी हम इबरी पहुंच चुके हैं। यहाँ शेल के पंप पे हम थोड़ा सा वेट कर रहे हैं, गाड़ी भी ठंडी हो जाए, पंद्रह बीस मिनट आधा घंटा। इसके बाद हम निकलेंगे सऊदी बॉर्डर के लिए। सऊदीया का बॉर्डर है यहाँ से तकरीबन डेढ़ सौ किलोमीटर और हम यहाँ पे पहुँचे हैं तकरीबन साढ़े तीन से पौने चार घंटे में Muscat से। तो अब हमारी आगे की जर्नी है, सऊदीया के बॉर्डर क्रॉस करने के बाद हम सऊदीया के अंदर ही ट्रैवल करेंगे इंशाअल्लाह। फिर मिलते हैं आपसे सऊदीया में। रात के आपको सोना नहीं है? आपको भी मज़ा आता है बाबा की तरह ट्रैवल करने में? भाई इसको भी बहुत शौक है, ये भी नहीं सो रहा है, दो बज रहे हैं। वैसे ये मोस्टली दस से ग्यारह बजे सो जाता है, लेकिन अभी दो का टाइम हो रहा है, चार घंटे ऊपर हो चुके हैं, लेकिन इसके कोई इरादे नहीं अभी तक सोने में।
तो जैसे ही हम निकले शेल के पंप से तो ये अल्लाह की रहमत बरसना शुरू हो गई। और ये आज मुझे पता लगा कि आपकी गाड़ी अगर एक सौ पैंतीस किलोमीटर की स्पीड पर चल रही है तो बारिश का पानी विंड स्क्रीन पर लगकर जाता है ऊपर की तरफ।
तो फाइनली अब हम ड्राइव कर रहे हैं empty quarter road पे, जो कि एक सौ साठ किलोमीटर का पैच है। उसके बाद बॉर्डर आ जाएगा जहाँ पे हमें एंट्री करनी होगी। अच्छा, इस रोड पे दो तीन बातें मैं बताता चलूँ कि इसके रोड के शुरू में थोड़े बम्प्स आएंगे, उसको आपको कंसीडर करना पड़ेगा, वरना तो आपको बियर करना पड़ेगा। और दूसरा ये कि इस पूरे रोड पर स्ट्रीट लाइट नहीं है, तो बेहतर यही है कि अगर हो सके तो इसको दोपहर में या रोशनी के टाइम में ही इस पर जो है सफ़र करें। और इसकी स्पीड लिमिट एक सौ बीस है, again you can drive one thirty one thirty five kilometre. और ये टू वे रोड है, तो ये भी आपको ध्यान रखना होगा ज़रा। तो फाइनली अल्हम्दुलिल्लाह हम पहुंच गए हैं ओमान के बॉर्डर पर। ये लाइट्स जो हैं पंद्रह बीस किलोमीटर पीछे से ही दिख रही थी, क्योंकि पीछे बिल्कुल स्ट्रीट लाइट्स नहीं है, तो ये एक रौनक सी जगह है। और ये पहले ओमान का बॉर्डर आएगा, उसके बाद थोड़ा सा ट्रैवल करने के बाद सऊदीया का बॉर्डर आएगा। तो अब हम चलते हैं ओमान के बॉर्डर की तरफ।
तो ये सामने आ गए, उन्होंने ग्रीन सिग्नल दे दिया है कि आप इधर से आ जाएं, तो हम यहाँ से जाएंगे इंशाअल्लाह ताला।
अच्छा, तो जब आप ओमान बॉर्डर से एग्ज़िट करेंगे तो ये आपको एक स्लिप दी जाएगी जिसमें आपकी गाड़ी की सारी डिटेल होगी और कितने पर्सन है वो सब लिखा होगा। और इसके अलावा आपके पासपोर्ट भी चेक करेंगे। बट ये स्लिप आपको जब आप वापस आएंगे एग्ज़िट पर तो ये आपको स्लिप देनी होगी, इसको बहुत संभाल के रखना है।
ये बोर्ड लगा हुआ है, लिखा हुआ है इस पर tickets and truck entrance, passenger entrance right side. तो हम जाए यहाँ से जाएंगे राइट साइड पे, और वो रहा हमारी मंजिल का पहला दरवाज़ा इंशाअल्लाह।
अल्हम्दुलिल्लाह सब बहुत स्मूथली हुआ। Oman से हमने एग्ज़िट करा, उन्होंने सऊदीया का वीज़ा देखा, उसके बाद हमें भेज दिया सऊदीया बॉर्डर की तरफ। सऊदीया में सबसे पहले चेक पोस्ट आता है, वहाँ पर आपके वीज़ा की एंट्री, ओ सॉरी वीज़ा चेक करते हैं सऊदीया का, पासपोर्ट की एंट्री करते हैं सिस्टम में और आपके पासपोर्ट के ऊपर सऊदीया की एंट्री स्टैम्प जो है लगा देते हैं। उसके बाद सेकंड काउंटर आता है कस्टम क्लियरेंस का, वहाँ पे चेकिंग वगैरह होती है बैगेज की। और उसके बाद आता है थर्ड काउंटर। अगर तो आपने कार की इंश्योरेंस ऑनलाइन पे परचेज़ कर ली है तो ठीक, नहीं तो ये राइट साइड पर रेट आ रहे हैं, इसकी आप बाय कैश भी वहाँ पर परचेज़ कर सकते हैं कार की इंश्योरेंस, जो कि सऊदीया में आपको गाड़ी चलाने के लिए बहुत ज़रूरी है। तो ये मेरी ज़िंदगी का पहला सनराइज़ सऊदी अरेबिया की ज़मीन पर। ये empty quarter road इतना खूबसूरत है, ये तो उजाला हुआ है तो पता लगा है। अभी हमने यहाँ पे फ़जर की नमाज़ पढ़ी है, तो अब बाकी जो पैच है वो हम सऊदी अरेबिया के अंदर ही इसको कवर करेंगे। तो हम इसके करवाते हैं थोड़े से नज़ारे।
لا لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة، وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى، أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجا. دينك بحر من آمال شط لجميل الأحلام، ليس الدين كما تخشاه ذا ممنوع ذاك حرام. فالإسلام جميل حقا هذا ليس هو الإسلام، كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير، ينهانا عن كل طريق يأخذنا نحو الشر. فالله رحيم وحليم يدعو دوما للبر، كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير.
ये देख लें आप, सैंड ड्यून्स के कलर चेंज हो गए, ये ब्राउन से वाइट हो गए, लेकिन ये रोड नहीं ख़त्म हो रहा। अभी भी तकरीबन छह सौ चालीस किलोमीटर दूर है रियाद और ऑलमोस्ट इतना ही हम कवर कर चुके हैं। अभी टाइम हो रहा है नौ बज के पचास मिनट, तो इंशाल्लाह हम रियाद में पहुंच जाएंगे तकरीबन तीन बजे के करीब इंशाल्लाह। और यार ये सबसे बड़ी इस रोड की पता है क्या बात है, सबसे बड़ी बात यह कि इसकी स्पीड लिमिट है नाइन्टी। अब इस रोड पे नाइन्टी की स्पीड में गाड़ी चलाना मतलब इससे ज़्यादा अज़ियत की बात कुछ नहीं है। और ढाई से तीन किलोमीटर पाँच किलोमीटर के बाद कैमरे लगे हैं, तो आप उसके बीच में क्या गाड़ी तेज़ चलाएंगे और क्या कम चलाएंगे। एक ये जो बॉक्स पड़ा हुआ है ये भी कैमरा है, और वो एक आगे पोल आएगा, वो जो नॉर्मल कैमराज होते हैं पोल वाले वो हैं, और उसके अलावा बीच में कहीं पे भी ये बॉक्स वाला कैमरा रखा है, तो आपको इससे बच के कार चलानी है। तो मतलब आपको स्पीड लिमिट के अंदर ही चलानी है, तो आप वन हंड्रेड फाइव के अंदर अंदर गाड़ी ड्राइव कर सकते हैं इस रोड के ऊपर, जो कि बहुत अजियतनाक चीज़ है भाई।
अच्छा, दो तीन बातें जो हैं मैं आपको बता दूं। जब आप सऊदीया के बॉर्डर से निकलेंगे तो एक टेम्प्रेरी सा पेट्रोल पंप आएगा जहाँ से आप अपना फ्यूल टैंक जो है फुल करवा लेंगे। उसके बाद तकरीबन ढाई सौ किलोमीटर के बाद दूसरा पेट्रोल पंप आएगा, तो वहाँ पर आपकी जो भी ज़रूरियात की चीज़ें हैं जैसे खाना पीना और नेचर कॉल्स, तो आप वो अटेंड कर लें, क्योंकि उसके बाद दो से ढाई सौ किलोमीटर के बाद कोई पंप नहीं है, कोई ऐसी जगह नहीं है जहाँ पे आप यह अपॉर्चुनिटी को अवेल कर सकें। तो इस आसरे में नहीं रहना कि अगली दफ़ा कर लेंगे, जो नेक्स्ट आएगा उस पर कर लेंगे। और दूसरी बात ये कि और ये डेजर्ट जो है वाकई ही ऐसा है कि जो मैंने वीडियोस वगैरह देखी हैं उस पर लोगों ने बहुत डराया कि ये दिन में ही क्रॉस करना चाहिए, तो वाकई ही ये दिन में क्रॉस करना चाहिए, क्योंकि इसके पीछे का जो एरिया है ये तो एक बिल्कुल स्ट्रेट रोड है तकरीबन सौ से डेढ़ सौ किलोमीटर का। इसके पीछे का जो रोड है वो बहुत ही वेवी है, उसमें बहुत टर्न्स है और बहुत अप एंड डाउन है, और वो रोड भी सही नहीं है, ख़राब है, थोड़ा थोड़ा कहीं पे पता नहीं लगता। और ये ड्यून्स जो हैं, ये जो रोड पर बिल्कुल सैंड आ जाती है तो उससे आपकी गाड़ी भी स्किड होने का ख़तरा होता है। इस वजह से इन्होंने स्पीड लिमिट नाइन्टी रखी है। ये रीज़नेबल स्पीड लिमिट है, लेकिन अजियतनाक तो है भाई, अजियत तो।
तो अल्हम्दुलिल्लाह सऊदी लिंक रोड जो है वो ख़त्म करके अब हम यहाँ पे पहुँचे हैं। ये एक यहाँ पे पेट्रोल पंप है, यहाँ से हमने पेट्रोल फुल करवाया है। उसके बाद हम निकलेंगे रियाद के लिए इंशाअल्लाह ताला। पाँच छः घंटे की मज़ीद ड्राइव है, तो अब हम मिलते हैं आपसे रियाद में। तो फाइनली अल्हम्दुलिल्लाह पंद्रह से सोलह घंटे की Muscat से ड्राइव के बाद हम एंटर हो चुके हैं रियाद शहर में सऊदी अरेबिया के। तो अब हम यहाँ पर स्टे करेंगे अपने दोस्त के पास तीन से चार घंटे और उसके बाद हम निकलेंगे इंशाअल्लाह ताला मक्का के लिए डायरेक्ट। आठ से नौ घंटे मज़ीद ड्राइव है रियाद से मक्का की। तो हम मिलते हैं इंशाअल्लाह ताला अब आपसे मक्का में।
الشر فالله رحيم وحليم يدعو دوما للبر.